बोलिए सतगुरु माता सुदीक्षा सबंदर हरदेव सिंह जी महाराज की जय। आओ संत महात्माओं, सतगुरु की कृपा से आज दास एक ऐसी ही प्रेरणादायक कहानी लेकर के आपके समक्ष दास प्रकट हुआ। आशा करता है कि आप खुशहाल व चंगे होंगे, सतगुरु की कृपा आप पर बरस रही होगी। आओ प्यारी साध संगत जी, एक महात्मा, एक संत व्यक्ति पूजा पाठ खूब करता था, खूब मंदिर में भी जाता था। प्यारी साध संगत जी, अचानक उसके मन में एक भाव उठा कि प्रभु मैंने आपकी बहुत सेवा की, बड़ी मैं आपकी पूजा करता हूँ, कृपा करो मुझे एक ऐसा आशीर्वाद चाहिए ताकि मैं अमर हो जाऊं। आओ प्यारी साध संगत जी, काफ़ी दिनों से व्यक्ति प्रभु से अरदास करता था। प्यारी साध संगत जी, एक दिन परमात्मा ने उसे आशीर्वाद दे ही दिया कि बालक क्या चाहता है। कहते हैं कि प्रभु मैं अमर होना चाहता हूँ। एक ऐसी इटरनल धमनी आती है उसके कानों में, कोई दिखाई नहीं देता, लेकिन वो कहते हैं कि अमर होना चाहता है, सोच ले, दुनिया तो ये नश्वर है, एक दिन तो नष्ट होने में ही फ़ायदा है, क्योंकि ईश्वर ने जो रचना की है, ईश्वर का जो विधान है, उसके विपरीत नहीं जाना चाहिए। आओ प्यारी साध संगत जी, ये भक्त नहीं मानता, नहीं प्रभु देना हो तो दीजिए, अमरता का वरदान ही चाहिए। आओ प्यारी साध संगत जी, अब अमरता का वरदान उस व्यक्ति को इस परमात्मा ने दे दिया। प्यारी साध संगत जी, पीढ़ी बीतती गई, उसका परिवार बढ़ता चला गया, उम्र उसकी बढ़ती चली गई। अब उसके जो बेटे थे वो भी जवान हो गए, उनकी भी शादियां हो गईं, तो फिर पोते हो गए, लेकिन उस व्यक्ति की मृत्यु ही नहीं आ रही। आओ संत महात्माओं, अब पोतों की शादियां हो गईं तो ये तो बिल्कुल सूख सूख के पंजर हो गया प्यारी साध संगत जी, लेकिन अमरता का वरदान है, बुढ़ापा तो आना निश्चित। अब ये पोती पोतों से कहता था, उधर इसका परिवार इस तरीके से हो गया था जैसे कि एक आश्रम, क्योंकि इसने अमरता का वरदान न केवल अपने लिए ही नहीं मांगा था, इसने पूरे परिवार के लिए ही अमरता का वरदान मांग लिया था। आओ प्यारी साध संगत जी, अब यानी जनरेशन बढ़ रही थी, संख्या बढ़ रही थी, परिवार में कोई मौत नहीं हो रही थी। आओ संत महात्माओं, अब ये व्यक्ति जो अपने बेटों से कहता तो बेटे नहीं सुनते थे, बोले भाई मैं कमज़ोर हो गया, मुझे मंदिर ले चलो। अब वो डरते नहीं थे क्योंकि मौत तो किसी को नहीं आनी, वहाँ पे कोई नहीं सुनता था मंदिर को ले जाने के लिए। अभी ये बूढ़ा बहुत लाचार परेशान था, कहता था बेटा पानी दे दो, तो पानी को कोई नहीं सुनता था।
टाइम से खाना नहीं मिल पाता था, यानी देखने को हर इंसान अपने अपने कामों में मशगूल रहता था। हर इंसान को यानी वहाँ स्वार्थ नहस हो गई थी, क्योंकि वहाँ पता तो था पूजा पाठ वहाँ नहीं, वहाँ पे बंद हो गई थी। पता था, था कोई मरना तो है नहीं इस परिवार में। कई पीढ़ियाँ गुजर गईं और वह अनाथ आश्रम की तरह उसका परिवार हो गया। तो प्यारी साध संगत जी, अब ये व्यक्ति सोचता था ऐसे परिवार का क्या फ़ायदा है ऐसी अमरता का। अब ये बिल्कुल क्या हो गया था, बूढ़ा हो गया था, इससे चला फिरा नहीं जाता था, सांस लेने में भी तकलीफ होती थी। अब ये मंदिर नहीं जा पाता था, ईश्वर का भजन नहीं कर पाता था। आओ प्यारी साध संगत जी, ज्ञान का अभाव था। ये आपकी तरह इस तरीके से ज्ञानवान नहीं था ताकि एक स्थान पर ही परमात्मा का एहसास कर सके, उसका गुणगान गा सके। आध्यात्मिकता की ओर तो था, लेकिन प्यारी साध संगत जी इस ओर नहीं था। तो अब ये पछताता है और ये फिर पुनः प्रार्थना करता है, हे अनंत परमात्मा, सारे संसार को चलाने वाले सर्वशक्तिमान परमपिता परमात्मा, तू मेरी गलती को बख्श दे। ये जो मैंने अमरता का वरदान मांगा था, तू इस वरदान को तू वापस ले ले। अब मैं जीवन से हार गया हूँ, थक गया हूँ, निराश हो गया हूँ। आओ प्यारी साध संगत जी, ऐसा ही हाल हमारा होता है जब हम यंगस्टर में होते हैं, ज़मानी में होते हैं। तो प्यारी साध संगत जी, फिर हम यानी परमात्मा की ओर ध्यान नहीं दे पाते कि सुख में दुख में सुमरन सब करें, सुख में करे न कोई, और सुख में सुमरन करे तो दुख काय को होए। आओ प्यारी साध संगत जी, जब जवानी आती है ना तो इंसान भूल जाता है परमपिता परमात्मा को, भूल जाता है अच्छाइयों को, दुर्गुणों में फंस जाता है। आओ प्यारी साध संगत जी, इधर ये व्यक्ति जब विनती कर रहा था तो परमात्मा प्रकट हुए। परमात्मा ने कहा क्या हुआ? बोले प्रभु मेरी गलती हो गई, आपकी रचना सही है, आपका संविधान सही है। आओ प्यारी साध संगत जी, उंगली उठाने वाले भक्तों संतों, करण करावन हार तू सब कुछ तेरे पास, अंग संग तुझको देख के अरे दास करे अरदास, तू राजा अधिराज है मैं दासों का दास। आओ प्यारी साध संगत जी, ये भाव हमें रखना है। तू सहनशाहों का सहनशाह है, तुझसे बड़ा कोई कारीगर नहीं है, तेरा बनाया हुआ विधान सही है। अब वो कहता है मेरी बेटा नहीं सुनता, बेटी की औलाद मेरी बात नहीं मानती, हे प्रभु अमरता का क्या फ़ायदा। तो बोले क्या चाहता है? मैं चाहता हूँ कि मेरी मृत्यु हो जाए, मैं चाहता हूँ मैं आप में समा जाऊँ, मैं चाहता हूँ मैं तेरी रजा में राजी रह पाऊँ। आओ प्यारी साध संगत जी, दांतों में फंस करके दाता ना भुला देना, ये जन्म अमूलक है, इसे यूं ना गवा देना। आओ प्यारे संतो, ये जन्म अमूल्य है, बार बार मिलने वाला नहीं है। माफ़ी मांग ली, परमात्मा ने विनती सुन ली, उसकी मृत्यु हो गई, वो सारी झंझटों से दूर हो गया। आओ संत महात्माओं, दातार से यही मांगना है, जिस हाल में तेनू रखना, तुझे रखना, उस हाल में तू रख, और हम उसमें <clears throat> सब्र शुक्र मनाते चले जाएं, निराकार का एहसान मानते चले जाएं, तो वास्तव में सब इसकी कृपा से सारे संसार में सही हो रहा और सही होता चला जाएगा। कोई चीज़ हम ऐसी गलत ना मांग लें संत महात्मा जो हमारे लिए दुख का कारण बन जाए। तो दास इन्हीं शब्दों के साथ प्यार से बोलेगा, धन्यवाद जी।